Good morning everyone, क्या हालचाल है। मेरा नाम है jatin khatri, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल ishaan designs में। तो आज का जो टॉपिक है वो दो बिरला ग्रुप के बीच में टक्कर है। दो बिरला ग्रुप कौन से? एक तो mp birla ग्रुप, दूसरा आदित्य बिरला ग्रुप। अब दोनों ही बिरला बिरला है, हमें कौन सा पता क्या कौन सा cement है। तो देखिए, बिरला ग्रुप जो है या mp birla जो है वो mp birla ग्रुप या एमपी बिरला कॉर्पोरेशन के नाम से अपना cement बेचता है, जो कि बिरला के नाम से ही cement बेचता है, जिसका आपने ज़्यादातर सुन रखा होगा, Birla Chetak, Birla perfect plus, M P Birla ultimate ultra. वहीं दूसरा जो आदित्य बिरला ग्रुप है वो अपना cement ultratech के नाम से बेचता है। ultratech तो सबने सुन रखा है, सबको बड़ा पता है, किसी को कुछ बताने की जरूरत नहीं है। ultratech अपने नाम से बेचता है और ultratech जो है वो इंडिया की नंबर वन cement कंपनी है cement मैन्युफैक्चरिंग के मामले में। तो mp birla और आदित्य बिरला ये दोनों ही cement कंपनियों के डिफरेंस के बारे में हम जानेंगे, ताकि हमें सारा कंफ्यूजन बिरला और बिरला की वजह से ना हो और सारा कंफ्यूजन हमारा दूर हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं mp birla और आदित्य बिरला ग्रुप के बारे में। वीडियो शुरू करें उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं तो वीडियो को नीचे कमेंट कर दें, लाइक करना ना भूलें। साथ में Telegram Channel की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, टेलीग्राम हमारे चैनल को ज्वाइन करें, वहां पे मेरे को कमेंट करके बताएं कि आप, आप अपने घर किस cement से बनवाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोनों का डिफरेंस इजीली समझ में आए उसके लिए मैं पहले आपको दोनों कंपनियों के बारे में बता देता हूं, दोनों की थोड़ी जानकारी दे देता हूं कंपनी की, फिर उनके प्रीमियम प्रोडक्ट जो है, जो cement का उनका प्रीमियम प्रोडक्ट आता है उसके बारे में जानकारी दे दूंगा, फिर उस प्रीमियम प्रोडक्ट की प्राइस कितनी है और उसके साथ वो सर्विस क्या प्रोवाइड करवाते हैं। तो हम आज चार टॉपिक पे डिस्कशन करेंगे, कंपनी की ब्रीफिंग पे, फिर कंपनी के प्रोडक्ट्स पे, फिर कंपनी की सर्विसिंग पे, फिर कंपनी की जो प्रीमियम प्रोडक्ट की प्राइस कितनी है उसके बारे में, और हमें कौन से cement काम में लेना है ताकि हमें ये क्लियर हो जाए। तो सबसे पहले बात करेंगे mp birla ग्रुप के बारे में। mp birla ग्रुप का पूरा नाम है एमपी बिरला ग्रुप कॉर्पोरेशन। अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको बिरला कॉर्पोरेशन के नाम से के अंदर शेयर भी मिल जाएगा और कहीं पे आपने पढ़ा भी होगा तो बिरला कॉर्पोरेशन के नाम से जो भी प्रोडक्ट आते हैं वो एमपी बिरला ग्रुप की तरफ से होते हैं। इसके इसकी जो फाउंडेशन हुई थी वो उन्नीस सौ दस में बना था ये, और उन्नीस सौ दस यानी कि ये आज़ादी से पहले का ग्रुप है एमपी बिरला ग्रुप, और ये cement इंडस्ट्री में काफ़ी पुराना प्लेयर है। लेकिन जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है वो बहुत कम है in compare to Aditya Birla group. जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है वो है बीस टन पर एनम, जो कि इन्होंने कुछ टाइम पहले अचीव करी है रिलायंस cement को पूरा हंड्रेड परसेंट टेक ओवर करने के बाद। उससे पहले इनकी कैपेसिटी थी दस मिलियन टन की, अब इन्होंने थोड़े टाइम पहले रिलायंस cement को इन्होंने टेक ओवर किया है, जिसकी वजह से इनकी कैपेसिटी और बढ़ गई है।
तो उन्नीस सौ दस में बनी mp birla कॉर्पोरेशन की कंपनी। अब बात करें आदित्य बिरला ग्रुप की। आदित्य बिरला ग्रुप के बारे में काफी सारी इंफॉर्मेशन सबको ऑलरेडी है। आदित्य बिरला ग्रुप ने अपना कदम cement इंडस्ट्री में उन्नीस सौ तिरासी में रखा था, यानी नाइनटीन एटी थ्री के अंदर। तो उनको आए हुए सिर्फ अभी पचास साल ही हुए हैं इस इंडस्ट्री में, जो mp birla से सिर्फ आधे से भी कम है। लेकिन ultratech ने अपना नाम इस तरह से कमा लिया है कि वो वर्ल्ड वाइड जानी जाती है। टॉप थ्री वर्ल्ड की टॉप थ्री cement कंपनी के अंदर उसका नाम आता है, अगर हम चाइना को निकाल दे तो। और उसके साथ में इंडिया की नंबर वन cement कंपनी है। अब नंबर वन cement कंपनी क्यों है, उन्होंने अपनी वेबसाइट पे ये भी एक्सप्लेन किया है कि वो नंबर वन कंपनी क्यों है। तो इसका ये बहुत अच्छी बात है। तो मैन्युफैक्चरिंग की कैपेसिटी जो है इनकी एक सौ सोलह मिलियन टन है पर ईयर। वो एक सौ सोलह मिलियन टन का cement मैन्युफैक्चर करती है और पूरे वर्ल्ड के अंदर सप्लाई करती है। इंडिया जिसके अंदर वो सबसे बड़ा प्लेयर है। तो इसीलिए आदित्य बिरला ग्रुप की ultratech कंपनी जो है वो इंडिया की नंबर वन cement कंपनी है, इसीलिए वो बन के बैठी है। और उन्होंने इस चीज़ का एक्सप्लेन भी किया है अपनी एक रिपोर्ट के हिसाब से। और वहीं mp birla ग्रुप की cement की कैपेसिटी है सिर्फ बीस मिलियन टन और ये वन ऑफ the largest और oldest cement manufacturing supplier India में अंदर। ये तो बात हुई दोनों कंपनियों के इंट्रोडक्शन के बारे में। mp birla ग्रुप और आदित्य बिरला ग्रुप दोनों ही डिफरेंट हैं। कब बने थे वो भी मैंने आपको बता दिया और कितनी इनकी कैपेसिटी वो भी बता दी। अब जो mp birla का है वो प्रीमियम प्रोडक्ट जो आता है उसका नाम है perfect plus चेतक, और चेतक का जो और एडवांस है वो बिरला सम्राट एडवांस। इस नाम से mp birla अपने प्रीमियम प्रोडक्ट्स निकालता है। और एक चीज और, mp birla जो ग्रुप है वो पीएससी cement के अंदर सबसे लीडिंग प्लेयर है। इसका जो पीएससी cement है वो सबसे बेस्ट आता है। mp birla इस मामले में बहुत अच्छा है। तो उसका जो पीएससी cement आता है वो अल्टीमेट के नाम से आता है और इसके अलावा इनके जो प्रोडक्ट्स हैं अल्टीमेट अल्ट्रा टू के नाम से भी इनके प्रोडक्ट निकलते हैं। तो इनकी तरफ से प्रीमियम प्रोडक्ट की काफ़ी रेंज है mp birla की तरफ से। और इनके प्रीमियम प्रोडक्ट जो है नॉर्मल पीपीसी प्रोडक्ट है वो तीन सौ साठ रुपए से शुरू होकर जो प्रीमियम प्रोडक्ट इनका है चार सौ बीस चार सौ तीस रुपए तक जाता है। ये राजस्थान की प्राइस है। अगर आप एमपी में खरीदेंगे तो इसकी प्राइस पंद्रह रुपए बढ़ेगी और अगर आप बिहार और आसाम की साइड में खरीदेंगे तो ये जो करंट प्राइस है तीन सौ साठ से चार सौ बीस की, वो पचास रुपए सीधी सीधी बढ़ जाएगी, क्योंकि वहां तक का ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट थोड़ा एक्स्ट्रा आ जाता है। अब बात करते हैं अगर हम आदित्य बिरला ग्रुप के अंदर ultratech के अंदर, तो ultratech के अंदर जो प्रीमियम प्रोडक्ट है वो है weather plus cement. Weather plus cement के अलावा उसका इनके ultratech सुपर, ultratech अल्टीमेट, ये इस नाम से अपने अपने प्रोडक्ट निकालती है। लेकिन एक चीज़ का मेरे को अच्छा बात नहीं लगी कि मैंने इनकी वेबसाइट जब ultratech की चेक करी तो उसके ऊपर इन्होंने अपना प्रोडक्ट पोर्टफोलियो नहीं निकाला, यानी प्रोडक्ट उनके कौन कौन से वेराइटी ऑफ प्रोडक्ट्स आते हैं उन्होंने वो उसको रिलीज नहीं किया कि उन्होंने ये चीज़ मैन्युफैक्चर करी है या फिर इस चीज़ को बनाया है। उनको अपनी वेबसाइट पे ऑफिशियल नहीं डाला कि हमने ये चीज़ बनाते हैं ताकि कोई उसकी इन्फॉर्मेशन ले ले। तो मेरे को पब्लिक जनरल इन्फॉर्मेशन चाहिए थी, वो मुझे उनकी वेबसाइट पे नहीं मिली, जो कि अच्छी बात नहीं है। अगर आप अपना प्रोडक्ट निकाल रहे हैं तो पब्लिक को दिखना चाहिए, तो ईजिली दिख जाए तो अच्छा है। या हो सकता है मैंने मोबाइल के अंदर वेबसाइट खोली हो तो मुझे ना दिख पाया हो। अगर आपको दिखता है तो मेरे को नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि उनके वेबसाइट पे प्रोडक्ट आपको दिख रहे हैं सही से या नहीं। लेकिन mp birla की मुझे एक अच्छी बात लगी, अपने अपने प्रोडक्ट्स क्लियरली मेंशन किए हैं और साफ सुथरा वहाँ पे दिख रहा है कि उन्होंने इस तरह से इसके प्रोडक्ट बनाए हैं। ultratech की जो प्राइसिंग है वो तकरीबन शुरू होती है तीन सौ सत्तर रुपये से लेके उनका जो प्रीमियम प्रोडक्ट आता है वो चार सौ बीस रुपये तक आता है। तकरीबन दस से पंद्रह रुपये का इन दोनों के बीच में फ़र्क है, लेकिन इनकी प्राइस रेंज जो है वो सिमिलर है। तो mp birla की जो प्राइस रेंज है वो तकरीबन चार सौ साठ रुपये लेके चार सौ दस रुपये तक, और इनकी जो ultratech की प्राइस है वो चार तीन सौ सत्तर रुपये से लेके चार सौ बीस रुपये के बीच में है। अब मेरी जो रिसर्च है उसके हिसाब से मैं किसको ज़्यादा प्रेफर करूंगा, मैं प्रेफर वैसी cement को करूंगा जो सर्विस ज़्यादा अच्छी देती है। तो सर्विस के बारे में अगर हम कंपेयर करें, सर्विस किसे कहते हैं? ऑन साइट सर्विस देना, यानी मैंने अगर इस कंपनी का cement लिया है तो उस कंपनी का रिप्रेजेंटेटिव मेरे को हेल्प करेगा क्या, अगर मेरे को कोई डाउट आता है तो वो मेरे को हेल्प करेगा या नहीं। तो ये बड़ा मेन पॉइंट होता है। सर्विस किसी भी कंपनी की एंड से अगर अच्छी होती है तो काम करने में बड़ा मज़ा आता है। उस चीज़ का प्रोडक्ट खरीदे तो हमें प्रोडक्ट यूज़ करने में बड़ा मज़ा आता है कि हाँ भाई इसकी सर्विस अच्छी मिल जाएगी, ले लीजिए। तो हमें एक शांति मिलती है, मन को एक सेटिस्फेक्शन मिलता है। तो वही उसके लिए mp birla की तरफ से ऑन साइट सर्विस बहुत ईजीली अवेलेबल है। आप कॉल करेंगे तो उनका प्रोडक्ट प्रीमियम रेंज खरीदेंगे तो आप इंजीनियर को इन्फॉर्म कर दें या डीलर को इन्फॉर्म कर दें तो आपकी साइट पे साइट इंजीनियर आ जाएगा। वहीं ultratech के अंदर ऑन कॉल सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। अगर ऑन साइट सर्विस चाहिए तो आपको डीलर को बोलना पड़ेगा, उसके बाद आपको प्रोडक्ट खरीदने के बाद कॉल करना पड़ेगा। कॉल करने के बाद अगर वहाँ साइट पे इंजीनियर अवेलेबल होगा या आपकी सिटी में इंजीनियर अवेलेबल है तो वो आपकी साइट पे आएंगे, वरना वो मना कर देंगे कि भाई साहब हम नहीं आ सकते। देखिए, मैंने अभी तक जो जितना नोट किया है उस हिसाब से मैंने कभी किसी भी ultratech के इंजीनियर को अपनी साइट पे नहीं देखा। और वहीं अगर हम mp birla को कंपेयर करें तो mp birla की तरफ से काफ़ी सारी सुविधाएं अवेलेबल हैं। वो डायरेक्ट रेगुलर मिलने आते हैं और कस्टमर के साथ भी टच में रहते हैं और उनको आश्वासन देते हैं कि अगर आपकी जब भी छत भराई हो या फिर आपको कुछ भी डाउट हो तो हम आपके साथ रहेंगे। देखिए, ये मैं इसीलिए मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस और मेरे पर्सनल व्यू से बता रहा हूँ। हो सकता है कि आपकी साइट पे ultratech के इंजीनियर आए हों या mp birla के इंजीनियर ना आए हों और आपको उसके प्रोडक्ट के साथ प्रॉब्लम आई हो, और ultratech के साथ अगर प्रॉब्लम नहीं आई हो और उसके इंजीनियर आपके साइट पर आ जाए, तो हो सकता है। ये मेरा पर्सनल व्यू है, तो मैं थोड़ा ultratech को कम प्रेफर कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को मेरा एक्सपीरियंस इसके साथ अच्छा नहीं रहा है। रिगार्डिंग सर्विस के मामले में, प्रोडक्ट के मामले में मैंने उसके साथ कोई कंप्लेन नहीं देखी।
प्रोडक्ट के मामले में हो सकता है mp birla के साथ ज़्यादा प्रॉब्लम आए in compare to UltraTech cement. तो आप अपना खुद का डिसीजन लें, अपने यहाँ के लोकल डीलर से पहले बात करें और आपको जो सर्विस चाहिए वो सर्विस को लिखें और समझें कि आपकी सर्विस के हिसाब से या फिर आपकी जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से ये सर्विस प्रोवाइड हो रही है या नहीं। सर्विस मिल रही है तो आप इन दोनों में से किसी भी ग्रुप के साथ जा सकते हैं। मैं प्रेफर करूंगा तो मेरी चॉइस mp birla ग्रुप ज़्यादा रहेगी इन कंपेयर टू ultratech या Aditya बिरला ग्रुप। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो को नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ में आपकी क्या राय है वो मेरे को नीचे कमेंट में ज़रूर लिखें। और दोनों के कस्टमर केयर को आप फ़ोन करें, अगर आपकी छत भराई हो रही है तो दोनों ही cement कंपनी के अंदर आप कस्टमर केयर के अंदर फ़ोन करें, ऑन साइट सर्विस के लिए ऑर्डर करें और उनकी तरफ से जो जो सर्विस अवेलेबल है उसका फ़ायदा ज़रूर उठाएं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। चैनल पे और बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल हैं अच्छे अच्छे, इस बारे में जानकारी मैं दे चुका हूं। आप मेरे Telegram Channel को भी ज्वाइन करके रखें और दूसरे वीडियोस को ज़रूर चेक करें। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो।